जै माता दी मेरे प्रिय भक्तो आज हम आपको सिरवड कराएंगे सिरी संतोसी माता की ब्रत कथा याज हम आपको एक बहुत ही प्राचीन कथा सुनाने जा रहे हैं तो माता के प्यारे भक्तों हमें कमेंट में जै माता दी जरूर लिखे और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए आईए भक्तों अब हम सिर्वार करेंगे मा संतोसी माता की ब्रत कथा एक बुढिया थी जिसके साथ बेटे थे उनमें से छे कमाने बाले थे और एक निकमा था बुढिया मा च्छाओं पुत्रों को रसोई बना कर खिलाती और जो कुछ सेस बचता था उसे साथ बे निकमबे बेटे को खिलाती थी परन्तु वह बहुत भोला भाला था एक दिन वह अपनी बहुर से बोला देखो मेरी मा का मुझ पर कितना अपार प्रेम है वह बोली क्यों नहीं सब का जूठा बचा हुआ भोजन तुमको खिलाती है वह बोला ऐसा कभी नहीं हो सकता है मैं जब यह अपनी आखों से देख नहीं लूँगा तब तक नहीं मान सकता कुछ दिनों बाद बड़ा तियुभार आया घर में सातों पिरकार का भोजन और चूरमे के लड़ू बने वह जांचने को सिरदर्द का बहाना कर पतला कपड़ा सिरपड ओड़े रसोई में सो गया वह कपड़े में से सब देखता रहा छो भाई भोजन करने आये उसने देखा मा उनके लिए सुन्दर आसन बिछा नाना पिरकार की रसोई परोसी और उन्हें आग्रय करके जिमाया वह देखता रहा छो भाई भोजन करके उठे तब माने उनकी जूटी थालियों में से लड़ूं के टुकडे उठा का लड वह कहने लगा मा मुझे आज भूख नहीं लगी है मैं अब परदेश जा रहा हूँ बुडिया मा बोली कल जाता हो सो आज ही चला जा यह कहकर घर से निकल गया चलते समय पतनी की याद आई वह गौसाला में उपले थाप रही थी वहां जाकर बोला हम जाबेंगे परदेश को आबेंगे कुछ काल तुम रहियो संतो से धर में आपनो पाल बहु बोली जाओ पिया आनन्द से हमेरा सोच हटाए राम भरो से हम रहे इसर तुमें सहाए तड़का बोला देव निसानी आपनी देख धरों में धीर सुद्मत हमारी बिसारी और रखियो मनि गंभीर वह बोला मेरे पास तो कुछ भी नहीं है याई अंगूटी यह सो ले लो और अपनी कुछ निसानी मुझे दो वह बोली मेरे पास क्या है याई गोबर भरा हाथ है याई कहकर उसकी पीट पर गोबर के हाथ की थाप लगा दी वह चल दिया चलते चलते दूर देश में पहुंचा वहाँ एक साहुकार की दुखान थी वहाँ जाकर कहने लगा भाई मुझे नौकरी पर रख लो शाहुकार को आदमी की जरूरत थी वह बोला रह जाओ लड़के ने पूचा तनख्वाय क्या दोगे साहुकार ने कहा काम देख कर दाम मिलेंगे साहुकार को नौकरी मिली वह सबेरे से साम तक नौकरी बजाने लगा थोड़े दिनों में दुकानदार के साथ आठ नौकर थे बे सब चक्कर खाने लगे कि यह बहुत हुसियार बन गया है सेठ ने उसका काम देख तीन महिने में ही उसे आदे मुनाफे का हिस्सेदार बना लिया वह कुछ बर्सों में नामी सेठ बन गया और मालिक सारा कारोबार उस पर छोड़ कर बाहर चला गया अब बहु पर क्या भी 300 सुनो सास ससुर इसे दुख देने लगे सारी ग्रस्ती का काम कराबें उसे लकड़ी लेने जंगल में भेजें इतने पर भी घर में जो भूसी निकलती थी उसकी रोटी बना कर रख दी और फूटे नारियल की नरेली में पानी इस प्रकार दिन गुजरते रहे एक दिन वह लकड़ी लेने जा रही थी कि रास्ते में बहुत सी इस्त्रियां संतो सी माता का ब्रत करती मिल गई उन्हें देखकर वह वहां खड़ी होकर कथा सुनने लगी और पूचने लगी हे बहनो तुम किस देवता का ब्रत कर रही हो इसके करने से क्या फल मिलता है मुझे भी बिस्तार पूरवग बताईए ब्रत करने की क्या बिदी है तब वह इस्त्रियां बोली सुनो यह संतोसी माता का ब्रत है इसके करने से निर्धनता और दरिदता का नास होता है लच्चमी घर में आती है और मन की चिंताओं का नास होता है घर में सुक आने से मन को पिरसनता और सांती मिलती है निपुत्री को पुत्र मिले स्वामी बाहर गया हो तो सीग्र लोट आ ग्राइक लेस की निर्वत्ती हो श्रुक सांती आबे घर में धन जमा हो पैसा वा जायजात का लाव हो रोग दूर हो जावे तथा और जो भी मन में कामना है वह सब इस संतों सी माता की किरपा से पूरी हो जाती है इसमें कोई संधे नहीं है तब वह पूछने लगी यह ब्रत कैसे किया जाता है यह भी बतादो बेहन आपकी बड़ी किरपा होगी वह इस्त्रियां कहने लगी सबाए हिसाब का गोड़ और चना लेना और सरद्धा न हो तो सबा पैसे का ही लेना या सबा रुपे का सहुलियत के अनुसार लेना बिना परेशानी सरद्धा और प्रेम से जितना बन सके सवाया लेना पिरतेक सुक्कुवार को निराहार रहकर कथा कहना या सुनना परंतु इसके बीच में क्रम नहीं टूटे लगातार नियम पूर्वक करना सुनने बाला कोई ना मिले तो घी का दीपक जला उसके आगे जल के पात्र को सामने रखकर कथा कहना परंतु नियम ना टूटे जब तक कारसिद ना हो तब तक नियम का पालन करते रहना और कारसिद हो जाने पर ब्रत का उध्यापन करना तीन माह में माता फल पूरा करती हैं यदि किसी के ग्रह खोटे हों तो भी माता एक बर्स में कार सिद्ध कर ही देती हैं फल सिद्ध होने पर उध्यापन करना चाहिए बीच में उचित नहीं है उध्यापन अड़ाई किलो आटे का भूजन तथा इसी पैणाम से खीर और चने का साख करना चाहिए आठ लड़कों इथा सकती कुछ बस्तू दें पैसा रुपया ना दें उस दिन घर के बाहर कोई भी खटाई ना खाने पावे यह सुन बुड़िया के लड़के की बहुच चल दी रास्ते में लकड़ी के बोच को बेच दिया और उन पैसों का गुड़ और चनाले माता के ब्रत की तैयारी की आगे चली और सामने मंदर देखकर पूछने लगी यह किसका मंदर है लोक कहने लगे संतोसी माता का मंदर है यह सुन माता के मंदर में जा माता के चरणों में लोटने लगी और बोली मैं दीन हूँ बिंती करने लगी माता मैं नपट मूर्ख हूँ ब्रत के नियम कुछ नहीं जानती, मैं बहुत दुखी हूँ, खे माता, जगत जन्नी, मेरा दुख दूर करो, मैं तेरी सरण हूँ, माता को दया आई, एक सुक्वार बीता के, दूसरे सुक्वार को ही उसके पती का पत्र आया, और तीसरे को उसका भेजा हुआ पैसा, याई देख जेठ जिठानी मुझ सिकोडने लगे, इतने दिन में इतना पैसा आया, इसमें क्या बढ़ाई है, लड़के ताने देने लगे, काकी के पास अब पत्र आने लगे, रुपया आने लगा, अब काकी की खातिर बढ़ेगी, अब काकी बूलने पर भी नहीं बोलेगी, बेचारी सरलता से कहती ह भैया पत्र आबे, रुपया आबे, तो हम सब के लिए अच्छा है, ऐसा कहे कर आखों में आसु भर कर संतोसी माता के मंदिर में जा माते स्वरी के चर्णों में गिर कर रोने लगी, मा मैंने तुम से पैसा कब मांगा है, मुझे पैसे से क्या काम है, मुझे तो अपने सुह आख से काम है, मैं तो अपने स्वामी के दर्सन और सेवा मांगती हूँ, तब माता जी ने प्रसन होकर कहा, जा बेटी तेरा स्वामी आएगा, यह सुन कुछी से बाबली हो, घर में जा काम करने लगी, अब संतोसी मा बिचार करने लगी, इस भोली पुत्री को मैंने कह तो प्रगट हो कहने लगी, साहू कार के बेटे सो रहा है या जाकता है, वह कहने लगा, माता सोता भी नहीं, जाकता भी नहीं हूँ, बीच मैं ही हूँ, कहो क्या आग्या है, मा कहने लगी, तेरे घर बार है या नहीं, वह बोला, मेरा सब कुछ है माता, मा बाप है, भाई बेह प्रण तेरे माबाप उसे बहुत दुख दे रहे हैं तेरे लिए तरस रही है तू उसकी सुधी ले बोला माता जी यह मुझे मालूम है परन्तु जाओं कैसे परदेश की बात है लेन लेन का कोई हिसाब नहीं है कोई जाने का रस्ता नजर नहीं आता है कैसे जाओं मा कहने लगी मेरी बात मान सबीरे नहा धोकर संतोसी माता का नाम ले घीका दीपक जला दंडवत प्रणाम कर दुकान पर जा बैठ देखते देखते तेरा सब लेन देन चुक जाएगा साज होते होते धन का भारी धेड लग जाएगा अब ओए सबीरे बहुत जल्दी उठ भाई बंदों से अपने सपने की बात कहता है बे सब उसकी अनसुनी कर दिल लगी उड़ाने लगे कहीं सपने भी सच होते हैं एक बुड़ा बोला देख भाई मेरी बात मान इस प्रकासाच जूट के बदले देउता ने जैसा कहा है ब लेने वाले रुपया लाने लगे कूठे भरे सामानों के खरीदा नंगत दाम दे सोधा ताय करने लगे और साम तक धन का धेल लग गया मन से माता का नाम ले चमतकार देख प्रसन हो घर ले जाने के बास्ते गहने कपड़ा और सामान खरीदने लगा और यहां के काम से अपने का स्थान ठहरा दूल उरती हुई देखवाय माता जी से पूछती है हे माता या दूल कैसे उड़ रही है मा कहती है हे पुत्री तेरे पती आ रहे हैं आज अब तू ऐसा कर कि लकडियों के तीन बोज बनाला एक नदी के किनारे रख और दूसरा मेरे मंदर पर और तीस कर जाना और बीच चोक में गठा डाल कर तीन आवाजें जोर से लगाना कि सासो जी लकडियों का गठा लो और भूसी की रोटी वा नारियल के खोपड़े में पानी दो आज कौन महमान आया है बहुत अच्छा माता जी बहुत अच्छा ऐसा कहकर वै पिरसन हो लकडियों के तीन गठा ले आई और एक नदी पर एक माता जी के मंदिर पर रखा इतने मैं ही मुसाफिर आ पहुँचा लकडि सूखी देख उसकी एक्छा उत्पन हुई की आज अब यहीं निवास करें और भोजन बना खा पी कर गाउं को जाएं इस प्रकार रुक कर भोजन बना विस् लो सासोजी लकडियों का गठा लो और भूसी की रोटी और नारियल के खोपड़े में पानी दो आज कौन महमान आया है यह सुनकर उसकी सास बाहर आने पर अपने दिये हुए कष्टों को भूलाने ही तू कहती है बहु ऐसा क्यों कहती है तेरा मालिक आया है आ बैठ मीठा भात खा भोजन कर कपड़े पहन इतने में आवाज सुनकर उसका स्वामी बाहर आता है अंगूठी देख ब्याकुल होता है मा से पूछता है मा यह कौन है मा कहती है बेटा यह तेरी बहु है आज बारह बर सो गए है जब से गया है तब से सारे गाउं में जानबर की तरह भ मैंने इसे भी देखा और तुम्हें भी देखा अब मुझे दूसरे घर की ताली दो मैं उसमें रहूंगा तब मा बोली ठीक है बेटा तेरी जैसी मरजी हो यह कहकर ताली का गुच्छा पटक दिया उसने ताली लेकर दूसरे मकान में जा तीसरे मंजल के ऊपर एक कमरा खो इसी माता के ब्रत का उध्यापन करना है उसका पती बोला बहुत अच्छा बड़ी खुसी से कर लो तुरंत ही उध्यापन की तैयारी करने लगी जेट के लड़कों को भोजन के लिए कहने गई उसने सुईकार का लिया परंतु पीछे से जिठानी ने बच्चों को सिखा द दिया देखो रे भोजन के समय सब लोग खटाई मांगना जिससे इसका उध्यापन पूरा ना हो लड़के जीमने आए खीर पूरी खाकर पेट भर गया परंतु वह बात याद आते ही कहने लगे कि हमें खटाई दो खीर खाना हमें अच्छा नहीं लगता देखकर अर्ची ह यह सुन बहु कहने लगी खटाई किसी को नहीं दी जाएगी यह संतोसी माता का पिरसाध है लड़के उठ खड़े हुए और बोले नहीं तो पैसा दो भोली बहु कुछ जानती नहीं थी उन्हें पैसे दे दिये लड़के उसी समय हट करके इमली लेकर खाने लगे यह माता जी यह तुमने क्या किया हसा कर अब क्यों रोलाने लगी माता जी बोली पुत्री तूने अभिमान कर मेरा ब्रत भंग किया है इतनी जल्दी सब बातें भुला दी वह बोली अब भूलना होगी मा अब यह बताओ बे बापिस कैसे आबेंगे मा बोली जा पुत्री तेर धन जो कमाया था उसका कर राजा ने मांगा था वै भरने गया था वै फिर सन होकर बोली भला हुआ अब घर पर चलो घर गए तो कुछ दिन बाद ही सुक्वार आया और उसने उध्धापन किया वै फिर जेट के लड़कों को भोजन की कहने गई जेठानी ने लड़कों को नहीं मिलेगी ता वै ब्रामभर तथा पड़गोसियों के लड़कों को लाकर भोजन कराकर उन्हें दच्छडा में एक एक फल दिया संतोसी माता पिरसन हुई नबे मास में उसके चंद्रमा के समान सुन्दर पुत्र हुआ वै पुत्र को लेकर पिरते दिन माता जी के मंद दिना रही थी देहरी पर पाउ रखते ही उसकी सास चिलाई देखो रे देखो कोई चुडेल चली आ रही है लड़कों इसे भगाव नहीं तो यह किसी को खा जाएगी लड़के उठकर भागने लगे चिला कर खिड़की बंद करने लगे बहु रोसंदान मैंसे देख रही पर संहता से पगली Bent चिलाने लगी आज मेरी माताजी मेरे गहर आई है आज मेरी माताजी मेरे घहर आई है वहाए बच्चे को दूद पीने से हटाती है इतने मैं तो उसकी सास का क्रोद खूत पड़ा इतने मैं मा के परताफ से लड़के ही लड़के नजर आने लगे प्रकार माता जी पिर्शन हुई उस सास बहु को पिर्शन होकर माता जी ने जैसा फल दिया बैसा माता हम सब को दो जो उसकी कथा को पड़े उनके मनुरत पूर हो बोलो शंतोसी माता की जय